भाई, सभी साथियों, आज तिलंगना असिम्ली की मतगना जो हुई है, उसमें कॉंग्रेस पार्टी को तिलंगना की जनता सभी ने मिलकर कॉंग्रेस पार्टी को जीताने के लिए पूरी-पूरी कोशिश की हैं, और हम आज कॉंग्रेस पार्टी तिलंगना में सरकार बनाने जा रही है, सभी का जो साथ मिला, सभी जनता का जो साथ मिला, तिलंगना के जो कारे करता है, सब नेता है, भाई बैने है, उन्होंने साथ देकर कॉंग्रेस पार्टी को जीत के और बढ़ाया है, जिस तरीके से इस चुनाओं में प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्षे रेवन तरेड़ी जी, इनके नेत्वूत्व में पूरे तिलंगना की प्रचार बड़ी अच्छी तरीके से सभी कॉंग्रेस पार्टी की नेता होने कारे करता होनी की है, अहें भूमिका जो हमारी नेता सुनिया जी गांदी जिनों ने जिस मकसद से तिलंगना दिया था, उस उद्देश को लागू करने के लिए जो मेंडेड है, वो तिलंगना की जनता को, जनता ने कॉंग्रेस को दिया है, अर्जो तिलंगना के लिए सभी हमारे आल इंडिया कॉंग्रेस कमिटे के अध्यक्षे खारगे साहब, हमारे कॉंग्रेस के इवाइन नेतुतर रहू जी गांदी, हमारे नेता प्रियंका जी गांदी, जिन्होंने दुआदार इस प्रदेश में प्रचार किया हैं, और विनुगोपाल जी जो हमारे राज की जनरल सेक्रेटरी जो हैं, उन्होंने अहम भूमिका की हैं, तो उसके साथ साथ जो भी तेलंगना की चुनाओ में जो हमारे देश के कॉंग्रेस पार्टी के सिनियर लीडर यहां पर आए हैं, उन्होंने प्रचार किया हैं, सभी का भी मैं तेलंगना कॉंग्रेस पार्टी के और से मैं धन्यवाद करता हूँ, और जिस तरीके से जिस उद्देश से रिवन्त रेड़ीज के नेत्रूत में, पिशे से के नेत्रूत में, आज जीत के और हम बड़े हैं, जो मक्सद से जन्ता ने जितवाया हैं, वो कांग्रेस पार्टी पूरी करने की कोशिश करेंगी, मैं,